ट्रेड?
जी, सस्ता ऑप्शन के तौर पे डीएलएफ की 840 की जो कॉल है उसमें खरीदारी की सलाह रहेगी। डीएलएफ का चार्ट स्ट्रक्चर काफ़ी अच्छा बना हुआ है क्योंकि स्टॉक एग्जैक्टली अपने 200 डेमा पे सपोर्ट लेकर आज एक बाउंस बैक अटेम्प्ट कर रहा है और हमें लग रहा है इसे कॉल के थ्रू प्ले करना काफ़ी फेवरेबल रहेगा। 840 की जो कॉल है पंद्रह रुपए के करीब चल रही है, इसमें पोजीशन बनाई जा सकती है। जो स्टॉप लॉस इसमें मेंटेन करना है वो ग्यारह रुपये का एक एसएल मेंटेन करे। हमें लगता है इसमें पहला जो टारगेट है बाईस रुपये और इवेंचुअल टारगेट सत्ताईस तक का देखने मिल सकता है।
ओके रचना जी, आ, आपने क्या पिक किया?
जी, मेरी तरफ से लॉन्ग साइड पे ट्रेड रहेगा क्योंकि market ने काफी स्ट्रॉन्ग रिकवरी दिखाई है। अल्ट्रा सेमको के फ्यूचर्स को हम लॉन्ग करेंगे। हम अल्ट्रा सेमको के फ्यूचर्स को दो तीन दिन से ट्रैक कर रहे हैं। यहाँ पे ग्यारह हजार चार सौ पे प्राइस है। अगर ग्यारह तीन सौ पचास ये काउंटर होल्ड करेगा तो अपसाइड पे ग्यारह चार सौ पचास और पाँच सौ की तरफ जाता हुआ फ्यूचर्स हमें दिख सकता है।
Okay, UltraTech cement buy trade है आप मैम आपका। और चंदन, चार्ट के चमत्कार क्या पिक कर रहे हैं आप?
बिल्कुल वीरू, देखिए अभी तक हमने सेलेक्टिव कंजम्पशन थीम और इन सब पे फोकस किया, crude related counter like Asian Paint या फिर एसबीआई लाइफ, इन सब की। अब नए ट्रेड के हिसाब से मेरा फोकस रहेगा टीबीजेड पे। आप देखो कि selected gold, gems and jewellery related counter अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। इवन टाइटन ने भी अच्छा खासा मोमेंटम देना स्टार्ट किया है। कल्याण ज्वेलर्स ने भी नीचे के लेवल से अच्छी रिकवरी दी है। तो टीबीजेड पे मुझे लग रहा है टेक्निकल ब्रेकआउट है, मोमेंटम है। हालांकि ध्यान रखिए ऑलरेडी तीन चार वीक में अच्छा खासा मोमेंटम आ चुका है, बट प्राइस पैटर्न इंडिकेट कर रहा है कि मौजूदा लेवल से और दस बारह परसेंट का रनअप बनना चाहिए। तो टीबीजेड पे खरीदारी की सलाह है। 238 सपोर्ट रहेगा ऊपर में लगभग 260 के टारगेट के लिए।
ओके, तो यहाँ पे टीबीजेड में आप गोल्ड पे काफ़ी फोकस कर रहे हैं और अच्छा मूव देता हुआ टीबीजेड इस वक्त डे हाई ट्रेजेक्टरी पे। हेमांग जी के पास चलते हैं आज का मिड कैप फंड पिक करने के लिए। हेमांग जी क्या पिक कर रहे हैं आप?
देखिए, इंश्योरेंस एज अ सेक्टर काफी स्ट्रेंथ दिखा रहा है और uh, जो नंबर्स आए थे वो भी काफी अच्छे थे। uh, जो एनुअल प्रीमियम इक्विवेलेंट और जो मार्जिन्स थे उसमें भी बाय एंड लार्ज एक पॉजिटिव सरप्राइज था। और ये सारी जो वॉलेटिलिटी market में चल रही है, जहां पे कि हम थोड़ा सा मिड कैप में भी एक करेक्टिव फेज देख रहे हैं, इवन Nifty के अंदर भी देख रहे हैं, उसमें ये एक थीम काफी अच्छे से होल्ड आउट कर रही है। तो एसबीआई लाइफ जो है वो मेरा मिड कैप पिक रहेगा, प्राइस टारगेट रहेगा 2080। और क्योंकि एज अ थीम काफी अच्छा परफॉर्मेंस है कंपनी का और जो मैनेजमेंट का कॉन कॉल हुआ था उसमें भी कंपनी ने काफी अच्छी गाइडेंस दी है और हम समझते हैं कि 18% का एक अच्छा सा कैगर ग्रोथ ये कंपनी दे सकती है। तो ये मेरा मिड कैप पिक रहेगा, प्राइस टारगेट 2080।
ओके, चलिए चारों के चारों ट्रेड्स रिकैप करते हैं आपके लिए। सबसे पहले आशीष बहेती जी ने पिक किया डीएलएफ का 840 का कॉल ऑप्शन। यहाँ पर आपको ग्यारह रुपये का स्टॉप लॉस के साथ बाईस सौ सत्ताईस रुपये के टारगेट रखने हैं। उसके बाद बात की रचना जी से अल्ट्राटेक सीमेंट अल्ट्रा सेमको फ्यूचर्स ग्यारह तीन सौ पचास का स्टॉप, ग्यारह चार सौ पचास के टारगेट। चंदन ने पिक किया कैश स्टॉक टीबीसी, टीबीसी पर आठ परसेंट ऊपर है स्टॉक ये, टू थर्टी एट का स्टॉप और टू सिक्सटी का टारगेट आपको लगाना है। और एस बी आई लाइफ ये है हेमांग जानी की पिक इस समय, यहाँ पर आपको अच्छे मूव्स पॉसिबल हैं, 2080 तक के टारगेट हैं। लेकिन आज।